Hello everyone, welcome to my kitchen. तो मैं आज आप सबके लिए लाई हूँ बहुत ही मसालेदार चटपटा अपनी माँ के हाथ के स्वाद का अचार बनाने की बहुत ही आसान सी रेसिपी। तो इसके लिए मैंने पाँच किलो आम लिए हैं, कच्चे आम। तो आपने इस तरह से आम लेने हैं कि आपने चेक करना है कि इसकी जो गुठली है वो पकी हुई होनी चाहिए। जो बिल्कुल कच्चे आम होते हैं, जिसको हम अम्बी बोलते हैं, वो उसका अगर हम अचार डालते हैं तो वो ज़्यादा दिन नहीं चलता है। तो जिसकी गुठली चाकू से इजीली ना कटे और इसके अंदर जाली पड़ी हुई होनी चाहिए आम के अंदर, तो आपने इस तरह का आम चूज़ करना है। तो देखिए इस तरह से जो थोड़ा मुश्किल से कटे, दातरी से काट रही हूँ मैं इसको, और इसके अंदर जो गुठली होगी वो हार्ड होगी। तो इस तरह से हमने काट लिए और काट के इसको मैंने पहले ही जब साबुत थे अच्छे से वॉश करके पोंछ लिया है और काट के हमने एक घंटा धूप लगवा देनी है ताकि इसका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। ये हमारे जो मसाले हैं इंग्रेडिएंट्स, इसके लिए आप नोट कर लीजिए। हमने लिया है सौंफ, मेथी दाना, धनिया, कलौंजी, पीली सरसों, राई, हींग, नमक, लाल मिर्च और हल्दी पाउडर। ये हमने लिया है। इसकी क्वांटिटी मैं आपको बता दूंगी साथ साथ। ये सबसे पहले हमने इनको रोस्ट कर लेना है, बिना घी के हम इसको रोस्ट करेंगे। इस तरह से 250 ग्राम मैंने लिया है सूखा धनिया। और जब देखिए गरम हल्का सा हमें वन मिनट लगता है और ये रोस्ट हो जाते हैं। फिर हमने इसको एक अलग बर्तन में निकाल लिया। फिर हमने डाली सौंफ, इसको भी हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। 250 ग्राम ही हमने ली है सौंफ। ये मैं आपको पाँच किलो अचार के हिसाब के लिए मसाले बता रही हूँ। सौ ग्राम हम लेंगे इसमें मेथी दाना, हंड्रेड ग्राम्स हमने मेथी दाना लिया, हंड्रेड ग्राम्स पीली सरसों, हंड्रेड ग्राम्स ही हमने राई ली है। और अब हम इन तीनों चीज़ों को, इनको भी हम भून लेंगे, अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। और अब हम गैस बंद करके ये जो सारे हमारे मसाले हैं इनको हमने पीस लेना है कढ़ाई में, उसमें मिक्सर ग्राइंडर में। जो हमने ये मेथी दाना, जो हमने सौंफ और सूखा धनिया और मेथी दाना, इनको हमने थोड़ा सा दरदरा पीसना है। और ये जो हमने जो कलौंजी रखी थी ये हमने हंड्रेड ग्राम्स ली है, ये भी हमने बिना पीसे ही डाल दी। तो इस तरह से जो हमारे मसाले हैं वो अच्छे से भून के पिस गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे साढ़े सात सौ ग्राम नमक, सौ ग्राम लाल मिर्च पाउडर और सौ ग्राम हम डालेंगे डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर।
जब भी हम अचार बनाते हैं तो हम उसमें अगर नमक और तेल की क्वांटिटी बिल्कुल सही रखते हैं तो हमारा अचार कभी भी ख़राब नहीं होता है। तो इन मसालों को अच्छे से मिक्स करिए। तो जैसे कि हम फाइव के जी आम का पिकल बना रहे हैं, पाँच किलो aam ka aachar बना रहे हैं तो इसमें हमारा एक लीटर तेल लगेगा। तो इसमें मैंने थोड़ा सा तेल साइड में रख लिया है कढ़ाई में और बाकी का तेल मैंने इसमें मिक्स कर दिया है। अब जो हमने तेल बचाया है उसको हम कढ़ाई में गरम कर लेंगे। देखिए गरम करके जब धुआँ निकल जाता है तो गैस बंद कर दीजिए। टू मिनट्स वेट करके जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए इसमें डालिए हींग। हींग डालने से अचार में खुशबू जो होती है वो बहुत बहुत ही बढ़िया आती है। और अब ये जो तेल और हींग है ये हम अपने अचार में मिक्स कर देंगे। तो मैंने ये अचार का मसाला जो है वो आम के ऊपर डाल दिया है। अच्छे से अपने हाथों से अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि हर जगह पे ये जो मसाला है वो अच्छे से लिपट जाए। और बहुत अच्छे से मिक्स करना है। बस अचार बनाते हुए हमने थ्री टिप्स हैं जो आप हमेशा याद रखिए कि नमक की क्वांटिटी बिल्कुल सही, तेल की क्वांटिटी बिल्कुल सही और इसमें बिल्कुल नमी नहीं होनी चाहिए। ना तो कोई बर्तन में हल्का सा भी गीलापन हो, ना आपके हाथ में कोई गीलापन हो। फिर जब ये अचार के मसाला मिक्स हो गया तो हमने इसको जार में भर दिया है। इस तरह से देखिए मेरे चार जार बिल्कुल फिल हो गए हैं। अब ये नोटिस करना है कि जार बिल्कुल सूखा होना हुआ होना चाहिए। अच्छे से अंदर से कपड़े से पोंछ लीजिए और इसको एयर टाइट डिब्बों में रखना है अचार को। अगर आप इसको चार पाँच साल तक सही रखना चाहते हैं तो हमेशा एयर टाइट डिब्बे रखिए और एयर टाइट डिब्बे में डालकर इसको कम से कम चार पाँच दिन धूप लगवाइए। और धूप लगवाने के बाद हमारा अचार बिल्कुल एकदम से खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। बहुत ही मसालेदार चटपटा अचार बना है हमारा लिपटवा सा। देखिए कितना सुंदर लग रहा है और टेस्ट तो इसका बहुत ही कमाल है। तो अगर आपको रेसिपी इजी लगी है, अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए।